हेलो बच्च में शिक्षा सक्सा सीडीज एजूकेशन से हम हिंदी व्याकारण के विश्यों पर चर्चा कर रहे हैं आज का हमारा विश्य है अर्थ के आधार पर वाक्या भेद पर आधारित कुछ बहु विकल्प्या प्रशन यानि इस वीडियो में हम केवल अर्थ के आधार पर वाक्या भेदों के MCQs पर चर्चा करने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम अर्थ के आधार पर वाक्या भेदों को भी जान लेते हैं वो आठ परकार के भेट कौन कौन से हैं संदेह वाचक वाक्या, निश्य धात्मक वाक्या, प्रश्न वाचक वाक्या, अग्या वाचक वाक्या, संकेत वाचक वाक्या, विस्मियादी बोधक वाक्या, विधान वाचक वाक्या और इच्छा वाचक वाक्या ये आठ परकार के जो भेट कहे गए हैं अर्थ के आधार पर वाक्या के इन्हीं के आधार पर प्रिक्षा में आप से प्रशन पूछे जाएंगे और बच्चों अगर अर्थ के आधार पर वाक्या भेट के बारे में डिटेल टॉपिक में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है वहाँ पर जाकर आप इस टॉपिक को भी प्रपेर कर सकते हैं और अच्छे से जान सकते हैं कि अर्थ के आधार पर जो ये आठ परकार के मुख्या भेट बताए गए हैं वो आप किस तरह से पहचान सकते हैं उनके बारे में आप कैसे जान सकते हैं कि आपको जो वाक्या दिया क्या मेरा भाई आपसे मिला इस वाक्या में अर्थ के आधार पर वाक्या का कौन सा वाक्या भेध है तो यहां पर देखे पहले प्रशन में आपको एक वाक्या दिया गया है और आपको यह पता करना है कि अर्थ के आधार पर वाक्या का यहां पर कौन सा भेध है तो आपको च क्या मेरा भाई आप से मिला और यहां पर देखे अंत में क्या है प्रेशन वाचक जो चिन है उसका प्रियोग किया गया है और प्रेशन वाचक चिन जहां पर प्रियोग में किया जाता है और जहां पर जो है किसी के बारे में कोई जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जाती है तो वहां पर क्या होता है वहां पर होता है प्रेशन वाचक वाक्या तो यहां पर जो है तीसरा जो हमारा आप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा यानि क्या मेरा भाई आपसे मिला ये वाक्या जो है प्रेशन वाचक वाक्या है प्रेशन नमबर दो वह बहुत जोर से हस रहा है इस वाक्या को विस्मे वाचक वाक्या में बदल कर लिखिए अब यहाँ पर देखे आपको एक साधारन सरा सा वाक्या दिया गया है वहाँ बहुत जोर से हस रहा है अब इस वाक्या को आपने विस्मय वाचक वाक्या में बदलना है और विस्मय वाचक वाक्या कैसे होते हैं जहां पर हैरानी शोक या खुशी व्यक्त की जाती है और सबस आसान तरीका को पहचानने का विसमय सूचक चिन के द्वारा तो यहां पर देखे चार आप्शन है अरे वह बहुत जोर से हस रहा है दूसरा आप्शन है वह बहुत जोर से क्यों हस रहा है तीसरा है वह बहुत जोर से नहीं हस रहा है चौथा है अरे वह बहुत जोर से हस रहा अब यहाँ पर देखे मैंने कहा है कि विसमे सूचक चिन से जो है आप विसमे वाचक वाक्या को पहचान सकते हैं तो यहाँ पर दो option है जहाँ पर विसमे सूचक चिन लगाया गया है पहला option देखे जहाँ पर अरे शब्द के बाद जो है जो ये चिन है ये विसमे सूचक चिन है और चौते option में भी देखे हस शब्द के बाद जो है विसमे सूचक चिन लगाया गया है लेकिन सही जगह पर विसमे सुचक चिन का प्रियोग ही विसमे वाचक वाक्या का सही वाक्या हो सकता है अब यहाँ पर जो पहला option है अरे वह बहुत जोर से हस रहा है यह बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर सही जगह पर विसमे सुचक चिन का प्रियोग हुआ है लेकिन चौथे आप्शन में जो है गलत जगा पर विसमे सुचक चिन का प्रयोग हुआ है तो वो गलत होगा और जो दूसरा option है वह बहुत जोर से क्यों हस रहा है ये क्या है ये किसी के बारे में जो है जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जा रही है कि वो क्यों इतने जोर से हस रहा है लेकिन ये पूरी तरह से भी प्रेशन वाचक वाक्या नहीं कहा जा सकता क्योंकि यहां पर क्य े के रोगा है और नहीं शब्त का प्रियो का होता है जहांड़ को किसी चीज का निशेध हो मनाही हो कि ये इट वाक्या किया ये निशेधdish वाक्या रातमक वाक्या है और हमें कहा गया है विस्मेवैशक वाक्या को धुर्णने के लिए तो हमारा जो पहला option है अरे वह बहुत जोर से हस रहा है ये हमारा सही उत्तर है और बच्चो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर लीजे ताकि जब भी हमारे उस फुल वीडियो अपलोड होती है तो सबसे पहले आपको उसकी जानकारी प्राप्त हो जाए और आप अपने एक्जैम्स की तयारी सासाथ करते रहें तो हम आते हैं अपने अगले प्रशन पर हमारे अगला प्रशन है राधा ग्रहिनी है इस वाक्या में उदेश्य और विधेय चांट कर लिखिए अब यहाँ पर देखिए आपको एक साधारन सा व पाक्या का निर्मान होता है तो यह भी आप हमारे पिछली वीडियो में जाकर पूरे डिटील में देख सकते हैं और जान सकते हैं कि उदेश्य और विधेय को आप कैसे पहचान सकते हैं तो हम आते हैं प्रशन पर राधा ग्रहिनी है इसमें उदेश्य कौन सा है और विधे दूसरा option है उदेश्य राधा विधेय ग्रहिनी है तीसरा है उदेश्य है विधेय राधा चौथा है उदेश्य ग्रहिनी विधेय है साधाना तरीके से आप उदेश्य और विध्यय को ऐसे याद रख सकते हैं कि वाक्या में जिसके बारे में बात की जा रही होगी वो उदेश्य होगा और बाकी जो पोर्षन बचा वाक्या में वो सारा विध्यय होगा तो यहां पर देखें बात किसके बारे में हो रही है राधा के बारे में बताया जा रहा है कि राधा ग्रहिनी है तो उदेश्य क्या हुआ राधा और बाकी जो पोर्शन है ग्रहिनी है वो क्या हुआ विधेया तो हमारा जो दूसरा आप्शन है वो हमारा सही उत्तर है हुआ वाक्या होगा वो होगा विधेय प्रेशन नमबर चार अभय डॉक्टर है इस वाक्या को निशेद वाचक वाक्या में कैसे लिखा जाएगा अब यहां पर देखे बहुत ही सिंपल वाक्या आपको दिया है अभय डॉक्टर है इसको आपने निशेद वाचक वाक्या में कैसे पहचान होती है? वहाँ पर नहीं, न या मना ही वाले शबदों का परीग होता है. तो यहाँ पर चार option है, क्या अभय डॉक्टर है? Option 2, अरे अभय डॉक्टर है. तीसरा, अभय डॉक्टर नहीं है. चौथा, अभय डॉक्टर क्यूं है? तो यहाँ पर देखे पहला जो option है क्या अभे डॉक्टर है यह पूर्ण तरह से प्रेश्ण वाचक वाक्या भी नहीं है दूसरा है अरे अभे डॉक्टर है अरे के बाद क्या है विसमे सुचक चिन का प्रोग हुआ है तो ये क्या है विसमे वाचक वाक्या है और हमें कहा है निशेद वाचक वाक्या में बदलना है हमें इसे और तीसरा आप्शन है अभे डॉक्टर नहीं है यहाँ पर क्या है नही वाले शब्दों का प्रयोग होता और नहीं जो है मनाही वाला शब्द है तो ये हमारा सही उत्तर होगा चौथा है अभे डॉक्टर क्यूं है और यहां पर भी क्यूं जरूर प्रयोग हुआ है लेकिन प्रशनवाचक चिन नहीं है तो ये भी जो है प्रशनवाचक वाक्या भी नहीं होगा ये धोनों जो है गलत है पहला और चौथा और यहां पर हमारा सही option है option number three अभे डॉक्टर नहीं है प्रशन नमबर पांच मेरा पत्र पिता जी को मिला इस वाक्या को प्रशन वाक्या में बदल ये यहां पर देखिए आपको एक वाक्या दिया है आपने उसे प्रशन वाक्या में बदल कर लिखना है चार option है क्या मेरा पत्र पिता जी को मिला दूसरा है शायद मेरा पत्र पिता जी को मिला तीसरा है अरे मेरा पत्र पिता जी को मिला चौथा है मेरा पत्र पिता जी को नहीं मिला तो यहाँ पर देखे जो पहला option है हमारा क्या मेरा पत्र पिता जी को मिला यहाँ पर देखे किसी के बारे में जो है जानकारी भी प्राप्त करने की कोशिश की जा रही है कि क्या मेरा पत्र पिता जी को मिला होगा यानि यहाँ पर जानकारी प्राप्त करने की को ले गए हैं दूसरा option है शायद मेरा पत्र पिता जी को मिला यहां शायद शब्त का प्रयोग हो रहा है और यहां पर जो है संदेह उत्पन क्या जा रहा है कि शायद मेरा पत्र पिता जी को मिला होगा ठीक है और जो तीसरा option है वो है अरे मेरा पत्र पिता जी को मिला यहां पर अरे के बाद क्या है विसमे सूचक चिन है उसका प्रयोग हुआ है तो यह क्या है विसमे वाचक वाक्या में बदला गया है और चौथा है मेरा पत्र पिता जी को नहीं मिला यहाँ पर नहीं शब्द का प्रयोग हुआ है यानि मनाही के रूप में जो है यहाँ पर प्रयोग क का मन हो रहा है यह वाक्या किस प्रकार का वाक्या है आपको यहां एक वाक्या दिया गया है आपने यह ढूना है कि यह कौन सा वाक्या है प्रशन फिर से पढ़िए मुझे आज बाहर घूमने का मन हो रहा है अब यहां पर आपको चार आप्शन दिये हैं आग्या वाचक वाक संकेथ वाचक वाक्या, इच्छा वाचक वाक्या, विसमयादी बुधक वाक्या. तो यहाँ पर देखे, आगया तो नहीं दी जा रही है किसी को, तो यह पहला आप्षन हमारा बिल्कुल गलत होगा. किसी चीज़ का संकेत भी नहीं दिया जा रहा है तो ये भी हमारा गलत होगा क्योंकि यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई आश्चेरिया नहीं है खुशी नहीं है गम नहीं है और नहीं सा शाथ SMITH सूचक चिन का प्रयोग भी नहीं है तो यहाँ पर क्या है जो हमारा तीसरा option है इच्छा वाचक वाक्या वो हमारा सही उतर होगा क्योंकि यहाँ पर क्या है इच्छा व्यक्त की जा रही है अपने मन की की मुझे आज बाहर गुमने का मन हो रहा है यह इच्छा व्यक्त हो रही है और इच्छा जहाँ पर व्यक्त होती है वहाँ पर क्य पैचाना बहुत ही सरल है कि यहां पर संदेह होगा, संदेह वाचक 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 वाच्य होगा, तो जो हमारा पहला option है, वो हमारा सही उत्तर होगा, यानि संदेह वाचक वाच्य. question number 8, रमा पत्र लिक रही है, इस वाक्या में अर्थ के अधार पर वाक्या का कौन सा वाक्या भेद है यहां पर भी आपको एक वाक्या दिया गया है और पूछा गया है कि यहां पर कौन सा वाक्या भेद है यहां पर चार option है विधान वाचक वाक्या, संदेह वाचक वाक्या, प्रश्न वाचक वाक्या या आग्या वाचक वाक्या तो यहां पर देखे क्या है रमा पत्र लिख रही है बहुती सिंपल वाक्या है बहुती सरल वाक्या है और जहां पर एक कर्ता हो एक क्रिया हो एक कर्म हो वहां पर क्या है वहां पर विधान वाचक वाक्या होता है और यहां पर कर्ता भी एक है कर्म भी एक है और एक क्रिया हो अब यहां पर आपको एक वाक्या दिया गया है और आपने इस वाक्या को जो है विसम वाचक वाक्या में बदलकर लिखना है तो वाक्या क्या है? बहुत सुंदर दृष्य है, अब आपने देखना है कि जो आपको उप्शन दिये हैं, वहाँ पर किस वाक्या में जो है विस्मे सुचक चिन का प्रियोग हुआ है, वहाँ से आप सबसे पहले अपने विस्मे वाचक वाक्या को पहचान सकते हैं तो आप्शन को देख लेते हैं पहला आप्शन है शायद बहुत सुन्दर दृश्या है दूसरा क्या सुन्दर दृश्या है तीसरा वाह कितना सुन्दर दृश्या है चौथा बहुत सुन्दर दृश्या नहीं है तो यहाँ पर देखिए चार आप्शन मैंसे केवल एक आप् इसमें सुचक चिन को पहचानना प्रेशन नमबर दस मजदूरों ने काम कर लिया इस वाक्या में उदेश्य और विदेह चांट कर लिखिए अब यहां पर भी देखिए एक वाक्या दिया है और आपने इस वाक्या में भी जो है उदेश्य और विदेह को चांट कर लिखना है पहला है उदेश्य काम कर लिया विधेय मजदूरों ने दूसरा आप्शन है उदेश्य मजदूरों ने विधेय काम कर लिया तीसरा है उदेश्य मजदूरों ने विधेय काम चौथा है उदेश्य लिया विधेय मजदूरों ने हमने पहले भी कहा था कि उदेशिया होता है वाक्या में जिसके बारे में बात हो रही हो और विधेया जो है पूरे वाक्या में जो बच जाता है उसको पूरा विधेया में रखा जाता है तो यहां पर देखें किसके बारे में बात हो रही है यानि मजदूरों के बारे में बात हो रही है तो यहां पर उदेशिया होगा मजदूरों ने और विधेया होगा काम कर लिया तो यह कहा है हमारे option number 2 में option number 2 हमारा सही उत्तर होगा option number 11 तुम कितने अच्छे लग रहे हो इस वाक्या को विस्मियादी वाचक वाक्या में कैसे लिखा जाएगा तो यहां पर देखे आपको एक वाक्या दिया गया है तुम कितने अच्छे लग रहे हो आपने इस वाक्या को जो है विस्मियादी वाचक वाक्या में बदल कर लिखना है तो यहाँ पर जो है आपको चार option दिये गए हैं आपने उस मैसे चांट कर लिखना है कि इस मैसे कौन सा जो है विस्मियादी वाचक वाक्या है यहाँ पर पहला option है तुम अच्छे नहीं लग रहे हो तीसरा option है अरे तुम कितने अच्छे लग रहे हो चौथा option है तुम इतने अच्छे क्यों लग रहे हो तो यहाँ पर देखिए हमने कहा था विस्मियादी वाचक वाक्या को पहचानने का सबसे आसांतरी का कौन सा है विस्मियादी सूचक को ढूनना तो यहाँ पर हमारे चारो options मैं से केवल तीसरा जो हमारा option है उसमें ही जो है विस्मियादी सूचक का प्रयोग किया गया है तो वो ही हमारा सही उतर होगा यानि तुम कितने अच्छे लग रहे हो कविसमे आदी वाचक वाक्या होगा अरे तुम कितने अच्छे लग रहे हो प्रेशन नमबर बारा तुम अच्छे अंक से पास हो गए इस वाक्या को प्रेशन वाचक वाक्या में बदलिए अब आपको एक वाक्या दिया है और आपने इस वाक्या को प्रेशन वाक्या में बदलना है तो आपने प्रेशन वाक्या में बदलते समय क्या धियान रखना है कि वहाँ पर किसी के बारे में जानकारी प्राप्त की जा रही हो और वहाँ पर प्रेशन वाचक जो चिन है उसका प्रियोग होना अनिवार्या है वरना आपका प्रेशन वाचक वाक्या जो है वो पुर्ण रूप से सही नहीं बाना जाएगा तो यहाँ पर हम आते हैं अपने प्रेशन पर जहाँ पर चार आप्शन दिये हैं आपको क्या तुम अच्छे अंक से पास हो गए दूसरा है क्या तुम अच्छे अंक से पास हो गए तीसरा है अरे तुम अच्छे अंक से पास हो गए चौथा है तुम अच्छे अंक से पास नहीं हुए तो यहाँ पर देखिए आपको दो option एक समान दिये हैं जहाँ पर आपको confusion हो सकता है कि कहाँ पर जो है सही प्रेशनवाचक वाक्या कहा जाएगा तो यहाँ पर देखिए क्या तुम अच्छे अंक से पास हो गए दूसरा option जो है वो बिलकुल सही है क्योंकि यहाँ पर एक तो क्या शब्द का प्रियोग हुआ है जिससे जो है कुछ जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जा रही है और साथ ही साथ जो है प्रेशनवाचक चिन्न का प्रियोग भी हुआ है लेकिन पहला जो option है वहाँ पर क्या शब्द का प्रयोग तो हुआ है लेकिन उसमें last में देखिए वहाँ पर प्रिष्न वाचक चिन्न का प्रयोग नहीं हुआ है तो ध्यान रखेगा प्रिष्न वाचक वाक्या को पहचानने के लिए केवल जानकारी प्राप्ट करने वाले उन्ही का प्रियोग करना सही नहीं है साथ ही साथ प्रिशन वाचक जो चिन है उसका प्रियोग भी आपने करना है इसी तरह की महतवपुन जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप जल्दी से जाकर बैल आइकन को हिट कर लेजे ताकि आप कोई भी useful जो हम वीडियोज बनाते हैं वो मिस ना कर दें और अपने exams की तयारी अच्छे से करते रहें हम आते हैं अपने अगले प्रिशन पर प्रिशन नमबर 13 अभी तुम बाहर जाओ यहाँ वाक्या किस प्रकार का वाक्या है तो यहाँ पर देखें चार आप्शन है आग्या वाक्या, संकेत वाक्या, इच्छा वाक्या या विसमे आदी बोधक वाक्या आप अपने प्रिशन के वाक्या को अच्छे से पढ़ लिजे अभी तुम बाहर जाओ यहाँ पर क्या है, किसी को ओडर दिया जा रहा है कि तुम अभी बाहर जाओ तो जहाँ पर भी ओडर दिया जाता है किसी को आग्या दी जाती है तो वहाँ पर क्या होता है आग्या वाक्या, तो यहाँ पर क्या होगा हमारा आप्शन नमबर वन आग्या वाचक वाक्या सही उत्तर होगा प्रिशन में 14 जिन वाक्यों में किसी काम के ना होने या ना करने का बोध हो वहां अर्थ की दृष्टी से कौन सा वाक्या भेध होता है अब आपको यहां पर एक स्टेटमेंट दी गई है कि जिन वाक्यों में किसी काम के ना होने या ना करने का बोध हो कि कोई काम वहाँ पर नहीं हो रहा है कोई क्रिया नहीं हो रही है तो वहाँ पर अर्थ की दृष्टी से कौन सा भेद होगा तो यहाँ पर चार आप्शन है संदेह वाचक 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 में अर्थ के अधार पर वाक्या का कौन सा वाक्या भेद है चार उप्षन है विधान वाचक वाक्या संदेह वाचक वाक्या प्रेशन वाचक वाक्या या आग्या वाचक वाक्या प्रेशन में दिये गए वाक्या को फिर से पढ़िए मुझे वह पुस्तक उठा कर दो यहां पर क्या है order कर रहे हैं कि मुझे वो पुस्तक उठा कर दो तो जहां पर order हो वहां पर क्या होगा आग्या वाचक वाक्या यानि हमारा जो चौथा option है वो हमारा सही उत्तर है प्रेशन नमबर 16 क्या आप उसे जानते हैं इस वाक्या को विधान वाचक वाक्या में बदल कर लिखिए अब यहां पर देखे वाक्या क्या है क्या आप उसे जानते हैं यह क्या है प्रेशन वाचक वाक्या है और आपने इसको विधान वाचक वाक्या में बदल कर लिखना है और विधान वाचक वाक्या कैसे होते हैं बहुत ही सिंपल होते हैं जिसमें एक करता एक कर्म और एक क्रिया होती है तो यहाँ पर चार आप्शन है आपने देखना है सबसे सिंपल सा कौन सा है तो पहला option है आप उसे जानते हैं, दूसरा है आप उसे कैसे जानते हैं, तीसरा है शायद आप उसे जानते हैं, चौथा है आप उसे नहीं जानते हैं, तो यहाँ पर देखे सबसे simple सा वाक्या कौन सा है, पहला कि आप उसे जानते हैं, यह क्या है आपका सही उत्तर है, लेकि यहां पर क्या है संदेव हो रहा है कि शायद आप उसे जानते हैं चौथा है आप उसे नहीं जानते हैं यानि यह क्या है निश्यदात्मक वाक्या है और हमें कहा है गिधानवाचक वाक्या तो यह क्या है हमारा जो पहला आप्शन है आप उसे जानते हैं ये हमारा सही उत्तर होगा क्योंकि ये सबसे सिंपल है प्रेशी नमबर 17 गंगाधर जी का हिंदी भाषा पर पूर्ण अधिकार है इस वाक्या में उदेश्य और विधिया चांट कर लिखिए अब इस वाक्या में आपने उदेश्य और विधिया चांट कर लिखने है उदेश्य कौन सा होता है जिसके बारे में बात हो रही हो और विधिया बाकी बचा पूरा वाक्या तो यहां पर किसके बारे में बात हो रही है गंगाधर जी का हिंदी भाषा पर पूर्ण अधिकार है यानि गंगाधर जी के बारे में बात हो रही है तो जहां पर गंगाधर जी उदेश्या कहे गए होंगे और बाकी जो वाक्या बचा है वो विधिया कहा गया होगा वो हमार तो हमारे option देखे उदेश्य है गंगाधर जी का विधेया है हिंदी भाशा पर पुर्ण अधिकार है दूसरा option है उदेश्य हिंदी भाशा पर पुर्ण अधिकार है विधेया गंगाधर जी का ये क्या है उल्टा है तो ये तो नहीं होगा तीसरा है उदेश्य हिंदी भाशा पर विदेया गंगाधर जी का चौथा है उदेश्य गंगाधर जी का और विदेया पूर्ण अधिकार है तो तीसरा और चौथा वो अधूरे है और पहला जो हमारा आप्शन है वो हमारा सही उत्तर है क्योंकि यहां पर उदेश्य दिया गया है गंगाधर जी का और विदेया जो है वो बागी बचा पूरा जो वाक्या बच गया है हमारे पास हिंदी भाशा का पुर्ण अधिकार है हिंदी भाशा पर पुर्ण अधिकार है तो ये हमारा सही उत्तर होगा प्रशे नमबर 18 अरे सूर्य गर्मी दे रहा है इस वाक्या को विधान वाचक वाक्या में कैसे लिखा जाएगा अब यहाँ पर देखे अरे अरे के बाद क्या है विसमे सूचक चिन है यानि ये विसमे वाचक वाक्या है तो इसे जो है हमने विधान वाचक वाक्या में बदलना है यानि इसे बिल्कुल सिंपल करके लिखना है तो चार आप्शन है क्या सूर्य गर्मी दे रहा है दूसरा आप्शन है अरे सूर्य गर्मी नहीं दे रहा है तीसरा है सूर्य गर्मी देता है सूर्य गर्मी नहीं दे रहा है तो यहाँ पर सारे जो option है और समेसे जो तीसरा हमारा option है सूर्य गर्मी देता है यह बिल्कुल सिंपल है इसमें एक कर्ता, एक कर्म और एक क्रिया है तो यह है हमारा विधानवाचक वाक्या रोग हुआ है यानि यह निश्यदात्मक वाक्या है इसे जो है हमने प्रश्ण वाचक वाक्या में बदलना है तो चार आप्शन है क्या तुम्हें कुछ भी नहीं आता दूसरा है शायद तुम्हें कुछ भी नहीं आता तीसरा है अरे तुम्हें कुछ भी नहीं आता चौता ह option है वो है शायद तुम्हें कुछ भी नहीं आता यह क्या है यह थोड़ा सा संदेह उत्पन कर रहा है कि शायद तुम्हें कुछ नहीं आता तो यह क्या होगा संदेह वाचक होगा तो जो हमारा पहला option है क्या तुम्हें कुछ भी नहीं आता और यहां पर क्या है हम पहचान कर सकते हैं कि यहाँ पर किसी के बारे में जानकारी भी प्रापतो रही है और साथ ही साथ प्रिष्णवाचक चिन्न का प्रियोग हुआ है यानि यह पूर्ण रूप से प्रिष्णवाचक वाक्या है तो ये हमारा सही उत्तर होगा प्रिष्ण नमबर 20 मन से लगातार कोशिश करो ताकि कभी नहीं हारो यहाँ वाक्या किस प्रकार का वाक्या है अब यहाँ पर देखिए एक नया वाक्या आपको जानने को मिल रहा है कि मन से लगातार कोशिश करो ताकि कभी नहीं हारो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर संकेत मिल रहा और ये एक क्रिया दूसरे पर निर्भर है इस तरह की जो statement है वो किसकी होती है संकेत वाचक वाक्या की होती है तो यहाँ पर देखे हमारे जो option है उसमें से दूसरा जो हमारा option है संकेत वाचक वाक्या वो हमारा सही उत्तर होगा प्रशन नमबर 21 जिन वाक्यों से किसी या व्यक्ति के बारे में प्रशन पूछ कर उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जाती है वहां अर्थ की दृष्टी से कौन सा वाक्य भेध होता है अब यहाँ पर statement से आपको पता चल रहा है कि प्रश्ण पूछ कर जिसके बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है यानि जहाँ प्रश्ण पूछा जाएगा वहाँ कौन सा वाक्या होगा प्रश्ण वाचक वाक्या तो हमारे जो options है उसमें से जो चौथा हमारा option है प्रेशन वाचक वाक्या वो हमारा सही उत्तर होगा प्रेशन नमबर 22 वहर शिमला गया होगा इस वाक्या में अर्थ के अधार पर वाक्या का कौन सा वाक्या भेद है चार option है विधान वाचक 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 वाच सा है ये है प्रेशन वाचक वाक्या तो यहां पर हमें इसे इच्छा वाचक वाक्या में बदल कर लिखना है तो यहां पर चार आप्शन है पहला है अरे क्या सभी सकुशल वापस आएंगे दूसरा है सभी सकुशल वापस आगए तीसरा है भगवान करे सभी सकुषल वापस आए चौथा है शायद सभी सकुषल वापस आ गए होंगे तो यहाँ पर जो पहला option है वो कौन सा है विसमे वाचक वाक्या है क्योंकि इसमे सुचक चिन का प्रोग हुआ है दूसरा है सभी सकुषल वापस आ गए यह बिल्कुल सिंपल है तो यह कौन सा होगा विधान वाचक वाक्या होगा तो यह हमारा इच्छा वाचक वाक्या नहीं है तीसरा है भगवान करे सभी सकुषल वापस आए यहाँ पर क्या है इच्छा व्यक्त की जा रही है कि भगवान करे, भगवान से प्रातना की जा रही है, इच्छा अपनी व्यक्त कर रहे हैं, कि भगवान करे, सभी सकुषल वापस आएं, तो ये जो है, वो हमारा सही option होगा, चौथा क्या था, शायद सभी सकुषल वापस आ गए, अंदेह है, यहाँ पर आपको doubtful है कि कोई वापस आया है, नहीं आया है, शायद का प्रियोग हो रहा है, तो ये क्या है, संदेह वाचक है, तो जो तीसरा हमारा option है, वो हमारा सही उत्तर होगा, प्रेशन नमबर 24, पडोसी का पुत्र विद्यालिया में पढ़ता है, इस वाक्या में उदेश्या और विदेह चांट क अब यहाँ पर क्या है, उदेश्या किसके बारे में बात हो रही है, पडोसी का पुत्र विद्यालिया में पढ़ता है, तो यहाँ पर उदेश्या कौन सा होना चाहिए, पडोसी का पुत्र, और विदेह कौन सा होगा, जो बाकी बचावा पार्ट है, विद्यालिया में पड़ता है और विदेह कहा गया है पड़ोसी का पुत्र और तीसरा और चौथा जो आप्शन है वो बहुत अधूरे हैं तो हमारा पहला जो आप्शन है वही हमारा सही उत्तर है प्रेशन नमबर 25 है मैं आज विद्याल्य अवश्य जाओंगा इस वाक्या को निशेद वाचक वाक्या में कैसे लिखा जाएगा तो यहाँ पर देखे क्या है मैं आज विद्याल्य अवश्य जाओंगा इसको जो है आपने निशेद वाचक वाक्या में बदलना है यानि वहा आज विद्यालियर अवश्य जाओंगा, तीसरा है मैं आज विद्यालियर नहीं जाओंगा, चौथा है मैं आज विद्यालियर क्यों जाओंगा, तो यहां पर देखें मनाही किस option में है, यहां पर मनाही जो है केवल तीसरे option में है, मैं आज विद्यालियर नहीं जाओंगा, तो ये हमारा सही उत्तर होगा, यानि जहां पर भी मनाही वाले शब्दों का प्रयोग होगा, वो निशेदात्मक वाक्या होगा, और अगर आपको कहीं पर निशेदात्मक वाक्या में बदलने के लिए खा जाता किसी वाक्या को, तो आपने सिंपल तरीके से जो है नहीं शब्द का प्रयूग कर देना है, तो आपका वो वाक्या निशेद वाचक वाक्या कहा, तो हम इस वीडियो में केवल इतने ही प्रशनों पर चर्चा करेंगे, और हम आशा करते हैं कि इन प्रशनों से आपको अपनी परिक्षा के लिए साहता प्राप्त होगी, कि आप अपने परिक्षा में जो आपके प्रशन में दिये गए वाक्या होंगे, आप उनको आसाने से पहचान लेंगे कि वो अर्थ की दिरिश्टी से कौन से भीद के वाक्या हैं, तो अर्थ के आधार पर वाक्या भीदों पर अगर आप और भी जादा MCQs चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल Success Series Education को Facebook, YouTube, Instagram और Twitter पर फॉलो कर सकते हैं, और हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर आपको जो है अर्थ के आधार पर वाक्या भीदों पर और भी दूसरे MCQs प्राप्त हो जाएंगे, धन्यवाद.